हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बोर्ड के gseb-board के पार्ट वन के chapter number one, that is index number. Okay, ये चैप्टर जो है आपके ट्वेल्थ बोर्ड में ट्वेल्व मार्क्स के हैं। इवन दी पार्ट वन के चारों चैप्टर जो है आपको ट्वेल्व ट्वेल्व मार्क्स के लिए हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं पहला chapter, uh, with the definition. Okay, तो Definition दिया हुआ है, the percentage change in value of a variable associated with any item for the given period compared to its value in a fixed period is called an index number. Okay, तो इसका मतलब क्या है कि ये एक्चुअली क्या देता है, एक परसेंटेज चेंज देता है। किस किस चीज़ों का, तो वेरिएबल का, ठीक है, उस वेरिएबल का करंट पीरियड में कितना वैल्यू है और उसको कंपेयर करता है किसी फिक्स पीरियड से, और उसको जो हम परसेंटेज में इंडिकेट कर देते हैं तो वो हमारा Index Number हो जाता है। अब यहाँ पे वेरिएबल मतलब क्या, क्या क्या चीज़ें वेरिएबल हो सकती है, तो वेरिएबल यहाँ पे दिया हुआ है, variable can be a price of an items हो, हो गए, या फिर national income, supply, production, employment, unemployment, investment, import export, cost of living, population of country, या फिर बर्थ रेट या फिर डेथ रेट। इन सभी में से कोई भी चीज़ जो है, हर एक चीज़ जो है वेरिएबल है। ये टाइम टू टाइम जो है इसकी वैल्यू जो है वो चेंज होती है, इसलिए these are the variable. और इसी के अंदर जो है अगर परसेंटेज, परसेंटेज चेंज रहेगा किसी पर्टिकुलर पीरियड्स के लिए तो हम उसको क्या बोल देंगे, Index Number. अब उसको हम नोटेशन से कैसे जानेंगे वो हम देखते हैं। ओके, let's see कि अगर हम प्राइजेस चेंजेस की बात करते हैं तो, तो करंट ईयर की जो प्राइस है वो और बेस ईयर की जो प्राइस है उसको हम अगर डिवाइड कर देते हैं, ज-, let's see indicate करने का तरीका है, पी वन जो है हम करंट पीरियड के लिए लेते हैं और पी ज़ीरो जो है हम, अ, बेस पीरियड के लिए लेते हैं, और इनटू अगर हंड्रेड कर देते हैं तो ये हमारा हो जाता है Index Number. ओके, ध्यान रहे यहाँ पर जो है पी वन जो है, पी वन क्या है, ये, अ, प्राइस है, price in current year. Okay, और पी ज़ीरो जो है ये क्या है, price and items in a base year. Okay, तो ये यहाँ पर जो, अ, Definition था उसको हम मैथमेटिकली जो है यहाँ पे लिख सकते हैं, I is equal to P one upon P zero into hundred, जहाँ पे पी वन जो है वो प्राइस इन करंट ईयर है और पी ज़ीरो जो है प्राइस इन बेस ईयर है। ओके, सेम चीज़ जो है हम क्वांटिटी के लिए भी, अ, जो है डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जितने भी जो है वेरिएबल दिए गए हैं वो सारी चीज़ें कैलकुलेट की जा सकती है। ओके, तो let's see कि अगर क्वांटिटी दिया रहेगा तो हम उसको कैसे लिखेंगे। जस्ट हमारे जो है अल्फ़ाबेट चेंज हो जाएंगे, पी से हम क्यू कर देंगे उसको, So Q one divide by Q zero into hundred करेंगे तो यहाँ पे दो टाइम पीरियड की प्राइजेस हो गए, ये बेस, ये current ईयर के हो गए और ये बेस ईयर के हो गए, उनके प्राइजेस का जो है रेशो निकाल रहे हैं, इंटू हंड्रेड कर रहे हैं, मतलब कि उसके रेशो का परसेंटेज निकाल रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, उसका Index Number हो जाएगा। और ये क्योंकि क्वांटिटी को मेंशन किया गया है तो इसलिए ये क्वांटिटी Index Number होगा। यहाँ पे क्यू वन हो जाएगा क्वांटिटी इन current ईयर और क्यू ज़ीरो जो हो जाएगा वो क्वांटिटी हो जाएगा किसका, बेस ईयर का। Okay, now type of Index Number. Okay, तो बेसिकली हम तीन टाइप के Index Number देखते हैं। पहला है प्राइस Index Number, ओके, दूसरा है क्वांटिटी Index Number, तीसरा General Index Number. ओके, तो इन जनरली जो प्राइस Index Number होता है वो प्राइस की जो है फ्लक्चुएशंस को, प्राइस की जो भी रेशो है, परसेंटेज चेंज वो दिखाता है। क्वांटिटी Index Number जो है क्वांटिटी के अंदर चेंजेस क्या है वो दिखाता है। और General Index Number जो है किसी पर्टिकुलर किसी ग्रुप के बारे में Index Number निकालता है। फॉर एग्जांपल कोई एक ग्रुप ले लेते हैं, जैसे कि फूड हो गया, ठीक है, तो ये फूड इसके अंदर सिर्फ एक नहीं पूरी की पूरी ग्रुप होती है, फूड प्रोडक्ट जितने भी होते हैं उसके अंदर आ सकते हैं। ओके, तो उन सभी का इन जनरल जो है Index Number निकालेंगे तो उसको General Index Number और वैल्यू Index Number कहते हैं। Okay, now characteristic of Index Number. Okay, Index Number की जो डेफिनेशंस है उसके बेस पे कुछ इसके जो है कैरेक्टरिस्टिक शो होते हैं। पहला हम देखते हैं तो ये क्या है, पहला है कि it is free from the unit as it is a relative measure. Okay, तो ये क्या बोला है कि ये सबसे पहले क्या है, it is free from unit, ये यूनिटलेस होता है और ये रिलेटिव मेजर होता है। अब रिलेटिव मेजर क्या होते हैं, तो there are two type of measure. सबसे पहला एब्सोल्यूट मेजर होता है, ओके, एब्सोल्यूट, और दूसरा होता है हमारा, दूसरा होता है रिलेटिव। एब्सोल्यूट मेजर के अंदर में बेसिकली डिफरेंस देखते हैं। लेट्स से फॉर एग्जांपल कि किसी चीज़ की जो है प्राइस जो हो गई, अ, वो फोर रुपीज़ थी कर किसी ईयर में और वो चेंज होकर के सिक्स रुपीज़ हो गई, तो यहाँ पे रुपीज़ इंडिकेट करना पड़ेगा। ओके, और इन दोनों के अंदर में चेंजेस देखते हैं तो क्या करते हैं हम लोग, six minus six rupees minus four rupees, जो बेसिकली आंसर आता है वो रुपीज़ टू हो जाता है। ओके, तो यहाँ पे ये जो एब्सोल्यूट वाला है उसके अंदर you can see कि एब्सोल्यूट को डिफरेंस किया जा रहा है, मतलब एब्सोल्यूट मतलब डिफरेंस। ओके, तो यहाँ पे यूनिट इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ पे रुपीज़ ना लिखे तो ये टू जो है अकेला पूरा का पूरा तरीके से डिफाइन नहीं करता है एब्सोल्यूट Index Number को। ओके, तो यहाँ पर रुपीज़ का होना बहुत ज़रूरी है। बट अगर हम बात कर ले रिलेटिव मतलब कि ये रेशो की, ठीक है, तो यहाँ पे हम इस तरीके से निकाल सकते हैं कि सिक्स डिवाइड बाय फोर, यहाँ पे भी रुपीज़ है, यहाँ पे भी रुपीज़ का सिंबल, तो बेसिकली जब हम डिवाइड करते हैं तो ये रुपीज़ रुपीज़ का सिंबल जो है वो हट जाता है और we get the simple value, यहाँ पे कोई एक नंबर आएगा। ओके, और ये यूनिटलेस रहेगा। तो ये इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं हम उसको रिलेटिव मेजर कहते हैं। तो हमारा Index Number हमने देखा P one upon P zero जो है ये एक रेशो होता है प्राइस प्राइस का रेशो, क्वांटिटी क्वांटिटी का रेशो, तो एक्चुअली में सेम यूनिट होने के कारण जो है ये यूनिट कैंसिल हो जाते हैं और ये यूनिट लेस होता है। तो फर्स्ट लाइन का जो है, आ, मतलब जो है I hope आप समझ रहे होंगे कि ये फ्री है, फ्री फ्रॉम द यूनिट्स है और ये रिलेटिव मेजर है। सो ओके, सेकेंड वन देखते हैं, the changes in a value of a variable having different units, okay, can be compared using index number. यहाँ पे दो अलग-अलग वेरिएबल्स जिसके दो अलग-अलग यूनिट्स है, ठीक है, दो डिफरेंट यूनिट्स वाले वेरिएबल को भी क्या कर सकते हैं यहाँ पे कंपेयर किया जा सकता है, इसलिए हम इसको जो है कंपैरेटिव मेजर कहते हैं। ओके, सेकेंड वन क्या हो गया कि it is a comparative measure. Comparative measure क्यों कहते हैं? क्योंकि दो अलग-अलग डिफरेंट यूनिट्स के वेरिएबल को भी क्या कर सकते हैं हम, हम उसके चेंजेस जो है कंपेयर कर सकते हैं। ओके, थर्ड वन जो है in index number is a relative measure showing percentage change. तो ये क्या है, एक रिलेटिव मेजर है। पॉइंट नंबर एक में हमने कवर किया and it is showing the percentage change. Okay, तो ये परसेंटेज भी दिखाता है। तो third one I hope it is a clear, it is a relative measure which show the percentage change. Okay, fourth one क्या है, index number is a special average. Okay, तो ये देख लो, ये एक क्या होता है, ये एक एवरेज होता है, इस एक स्पेशल टाइप की एवरेज होता है, क्योंकि इसके पास जो है सारे के सारे जो है एवरेज के कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसके सारे के कैरेक्टरिस्टिक जो है इसके अंदर है। Fifth one, the situation at two different periods can be compared by ratio. ठीक है, तो दो अलग-अलग, जैसे कि 2019, 2020, दो अलग-अलग टाइम पीरियड्स के जो सिचुएशन है उसको कंपेयर किया जा सकता है by the ratio with the standard period. Standard period मतलब कोई एक पीरियड जो है जिसको हमने मान लिया कंपेयर करने के लिए। फॉर एग्जांपल 2020 के लिए हमने जो है 2019 को मान लिया, 2018 को मान लिया, तो हम उसको स्टैंडर्ड पीरियड या फिर बेस पीरियड कहते हैं। तो ये भी चीज़ जो है किया जा सकता है, दो अलग-अलग डिफरेंट पीरियड्स के जो वैल्यू है उसको भी, सिचुएशन जो है उसको जो है कंपेयर किया जा सकता है। So these are the characteristic of index number. Okay, now we will see some uses of index number. Okay, तो Index Number के बहुत सारे यूजेस है, या मैं यहाँ पर जो है हेडिंग उसके जो है लिस्ट डाउन किया हो, आप इसको जो है बुक से कवर कर सकते हो। सबसे पहले आता है wholesale price index number. Okay, next है cost of living index. Cost of living index 1.3, उसके अंदर हम लोग आगे 1.4 में भी जो है इसके बारे में और भी स्टडी करने वाले हैं। थर्ड वन है index number of national income हो गया, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, फिर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, फिर employment, capital investment, human development and even the, uh, number of trades. Okay, index number of trades. तो ये सारी जो है चीज़ें जो है इसके लिए Index Number का यूज़ होता है। ओके, now अब हम देखते हैं कि बेस ईयर और current year क्या होता है। ओके, कुछ डिटेल बेस ईयर और current year के बारे में जो कि हम ऑलरेडी जान चुके हैं। सबसे पहले जो है बेस ईयर किसको माना जाता है वो हम देखते हैं। ओके, तो बेस ईयर एक्चुअली में हमें इसके अंदर बेस ईयर सिलेक्ट करते टाइम बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है कि ऑल्दो हमारे क्वेश्चंस में ये base year current year already mention किए रहेंगे, बट जब, जब जो है प्रैक्टिकल लाइफ में हम जाते हैं तो बेस ईयर कैसा, कैसा होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल let's see कि अभी जो पैंडेमिक सिचुएशन था तो उस टाइम मार्केट में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुई, बहुत ज़्यादा मार्केट डाउन हुई, तो हम इस ईयर को जो है हम स्टैंडर्ड नहीं मान सकते हैं। सपोज़ अगर हम इसको स्टैंडर्ड मान करके आगे आने वाले कुछ, कुछ, कुछ ईयर्स के लिए जो है, कुछ आने वाले ईयर्स के लिए जो है हम अगर कंपेयर करते हैं तो वो हमारे लिए सही साबित नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा हुआ है। ओके, तो बेस ईयर हमारा क्या होना चाहिए, एक स्टेबल ईयर होना चाहिए जिसके अंदर बहुत कम जो है क्रेस्ट एंड ट्रफ, मतलब कि बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लो नहीं होना चाहिए। ऐसे हमें बेस ईयर सिलेक्ट करना होता है। Second thing, it should not be too old. Okay, तो बेस ईयर हमारा बहुत पुराना नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर कि अगर हम जो है, अ, 2022 के लिए कोई चीज़ कंपेयर कर रहे हैं और वहाँ पे बेस पीरियड ले लिए जो है, अ, 1950 ले लिए, तो ये बहुत पुराना हो जाता है। क्यों? ये इससे हमें कोई एस्टिमेशन नहीं मिलने वाला है। ऑल्दो कुछ ना कुछ रिजल्ट तो आएगा, बट वो हमारे 2022 की नीड्स को फुलफिल नहीं कर पाएगा। ओके, तो बेस ईयर सिलेक्ट करते टाइम ये देखना है कि वो स्टेबल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा, अ, लाइक हाई नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लो नहीं होना चाहिए। ओके, और बहुत ज़्यादा पुराना भी नहीं होना चाहिए। ना current year आप जानते हो, current year मतलब जिस ईयर के लिए जो है हम, अ, सिचुएशन जो भी वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, जो रिसेंट ईयर है जो चल रहा है उसको हम current year कहते हैं। ओके, सो I hope ये current year और बेस ईयर के कंसेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। Okay, now there are two methods for selection of the base year. Okay, तो बेस ईयर हम दो टाइप से सिलेक्ट कर सकते हैं, एक तो होता है फिक्स बेस मेथड, दूसरा चेंज बेस मेथड। अब फिक्स बेस मेथड के अंदर में क्या करना होता है, फिक्स बेस मेथड के अंदर में हम जो बेस ईयर जो होता है, ओके, हम बेस ईयर जो होता है वो फिक्स कर देते हैं। ठीक है, कि क्वेश्चन में दिया रहेगा आपको कि बेस ईयर क्या लेना है, 2008, 2009 ऐसे बेस ईयर को फिक्स कर देंगे। बस चेन बेस में क्या होता है कि ये चे-, अ, बेस ईयर जो है फिक्स नहीं रहेगा। ऐसे इनके फॉर्मूले से जो है हम कुछ इसको कंपेयर करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं फिक्स बेस मेथड का फॉर्मूला। ओके, तो index number fix base calculate करने के लिए तो हमें P one upon P zero into hundred ये सेम फॉर्मूला रहेगा, बट यहाँ पर देखना है पी वन जो होगा वो current year का प्राइस होगा और पी ज़ीरो जो हो जाएगा वो बेस पीरियड का हो जाएगा, बेस ईयर्स के प्राइस हो जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे बेस ईयर जो है वो फिक्स कर देगा, वहाँ पे दे दिया रहेगा कि बेस ईयर किसको लेना है। ओके, अब यहाँ पे चेंज बेस Index Number की बात कर ले तो यहाँ पे भी सेम फॉर्मूले लिखने हैं, P one upon P zero into hundred, और यहाँ पे पी वन current year ही रहने वाला है, बट यहाँ पर पी ज़ीरो की वैल्यू जो है वो प्रीसीडिंग ईयर के लिए लिया जाता है। Okay, preceding year, okay, preceding year मतलब प्रीवियस ईयर, जो भी जैसे 2021 के लिए निकाल रहे हैं तो 2000 जो 20 होगा ये इसकी वैल्यू हमें पी ज़ीरो लेनी है। ओके, और हमेशा ऑलवेज जो है जिस भी ईयर के लिए हम जो है Index Number कैलकुलेट कर रहे हैं उसका जो पिछला, उसका जो प्रीसीडिंग ईयर्स रहेगा उसको हम पी ज़ीरो लेंगे। तो दोनों में डिफरेंस है कि इसके अंदर में पी ज़ीरो की वैल्यू फिक्स रहेगा और इसके अंदर हमेशा जो है प्रीवियस ईयर रहेगा।
एक और चीज़ हम बात करते हैं इन दोनों के अलावा एक एक और फॉर्मूला हम देख लेते हैं, वो है General Index Number का। ओके, तो general index number, okay, index number, general index number जब हम निकालने जाएंगे तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, P one upon P zero निकाल लेते हैं और इस ग्रुप का मतलब ईच एंड एवरी का जो है P one upon P zero निकाल लेते हैं। उसके बाद हम उसका सम टोटल करते हैं डिवाइड बाय एन और इंटू हंड्रेड, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि P one upon P zero को हम ऑलवेज जो है प्राइस रिलेटिव कहते हैं, ध्यान देना price relative. Okay, P one upon P zero को हम प्राइस रिलेटिव कहते हैं। तो General Index Number के लिए ये फॉर्मूला हो गया। और अगर वो सिंपल एवरेज मेथड का, ओके, if it said कि सिंपल एवरेज मेथड से जो है General Index Number निकालो, तब जाकर के हम सेम चीज़ General Index Number अगर निकालेंगे बट सिंपल एवरेज बोला तो सबसे पहले P one upon P zero into hundred का जो है, अ, टोटल कर लेंगे, डिवाइड बाय हम एन कर देंगे। यहाँ पे एन क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट है। ओके, कितने ऑब्जेक्ट्स वहाँ पे दिए गए, नंबर ऑफ आइटम्स कितने हैं, उनको उस नंबर को हम डिवाइड बाय कर देंगे। तो एक्चुअली देखा जाए तो ये एवरेज निकल रहा है, जैसे कि ये Index Number चार चीज़ों के लिए, तो डिवाइड बाय चार करना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये एक एवरेज निकल रहा है, तो इसलिए इसको सिंपल एवरेज बोलेगा, तो हमें ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। ओके, नाउ अब हम जो है कुछ इलस्ट्रेशंस एंड कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करने वाले हैं, तो stay tune for the next lecture. Thank you.